नमस्कार दोस्तों मेरे रस्वी में स्वारत है आज हम बनाने माले है सिंपल सा चीकन चलिए शुरू करते हैं बनाने के लिए बहुत जल बन जाता है घम सिंपल सा ज़ट पटू चीकन तेल डाल दिये हैं कराई में तेल के गरम होने देंगे हम सरस्व तेल में बनाते हैं पसंद है कोई गरम मसलत आप डाल सकते हैं देखे सींपल से हम बना रहे हैं एक किलो चीकन है देखे प्याज काटे हैं 500 प्याज है अपना हिसाब से काटिएगा प्याज डाल दिये हैं तेल गरम होगे है इसको देखे प्याज को बेशी नहीं करेंगे हलका बढावन करेंगे हहाँ आप चाहते हैं तो इसे जदा कर सकते हैं यह प्याज जो ल्हाल कि इसे में चिकन डाल दे रहा है कि Magra has born ने चाहते हैं ता वी इससे ज्याधा भी मैं सकते हैं कि दमश्ला डालेंगे को कि अ बूहन जाता है तो, सफिद सफिद हो जाता है इसे जादे नहीं बूह दो लिए तक के गुल ज़ता है इसे ज्यादा नहीं आप मसाला है पेस्ट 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 हैं मिया जीरा सब के पेष्ट बना लिए हैं डाल दिये हैं लाल मिर्च के पेष्ट है तो भी डाल दे रहे हैं कि अब मिक्स कर लेते हैं असला डाल के उसको जब तक तेल नहीं लिक लेगा जब तक भूनेंगे मसाला के साथ में चिपन को अब चाहते हैं तो मसाला ब्हुंज के भी डाल सकते हैं और नमक भी डाल दिये हैं मसाला के संद में पानी भी छोड़ते गाप्याज वत उससाथ रहे हैं बिच बिच में डहुक देंगे घप के भूझेंगे अ शाला कर रैगा आपना अधि 어떡 कर लेते हैं अच्छे तरह चिकन को भूंजना है चलाते हुए देखिए गईस कम रखे थे द्याग दिये थे बीच में अब इसको त्याज इसमें गल जागा मसला भी भूंजा जागा नमग में पानी चूट गया है चलाते हुए भूंजेगे फिन बीच में चलाते हुए चला उलाके जाओ देगे प्याज भी गल गया है और चिकन भी पक दिया है बीच में आओ ड़क के पकाएंगे कम करके गस तब पक जाएगा आप चाहते हैं तो टामाटर भी डाल सकते हैं टामाटर नहीं डाले हैं देखिए तेज गयस करके अब भूंजेगे दस मिनट तक ला मसाला को अच्छे से भून लेंगे पुस्वबाद फिन पानी डालेंगे देखिए भूना गया है भूंते हुए पकाए हैं मसाला भी देखिए कलर भी चेन हो गया है हम एक गिलास पानी डाल रहा है अब अपना हिसाब से गिरेवी रख सकते हैं कमदेशी गिरेवी बला बना रहे हैं इसको बाद में देखते हैं आप पानी में लवेगा रखे क्या होता है कर लेते हैं थोड़ा सुनाव डाल दिए हैं पानी अब इसको भाग के पकाएंगे पांच मिनट तक लाद गयास बंद कर देंगे तब भूना हुआ खा सकते हैं गिरेवी बला बना रहे हैं मसाला के पेस्ट बनाये हैं डाल दे रहा हैं डाल के पांच मिनट तक लाद पकने देंगे डाब के बाद सोब करेंगे डाब दे रहा हैं कर दो